नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नई पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, समुद्र शास्त्र का ये अंक अपने ही यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक मेल हथेली हमारे सामने है। हथेली का आकार यहाँ पे पूरी तरह से आयताकार है। निश्चित ही एक एनालिटिकल स्वभाव आपका है, एक दार्शनिक विचारधारा के व्यक्ति आप हैं और कहीं ना कहीं कैसी भी परिस्थिति हो, कैसी भी स्थिति हो, ज़्यादातर मामले में सकारात्मक सोचने की कोशिश करते हैं, सकारात्मक ध्येय रखने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे ये चीज़ यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रही है। लेकिन कुछ वजहों से मैं अभी बारीकी से देखूँगा, हथेली में ग्रहण योग बन रहा है और जीवन में इसमें जबरदस्त प्रभाव पड़ रहा है। ऐसा ग्रहण योग जीवन को बर्बाद करके रख लेता है। इस प्रकार की चीजें हो तो व्यक्ति को बड़ा संभल के चलना चाहिए। अब इसमें ऐसा नहीं है कि चीजें बहुत जो है बिगड़ती चली जाएँगी, नहीं। कुछ ऐसे उपाय होते हैं, कुछ चीजें ऐसी होती हैं अगर हम वैज्ञानिक तरीके से करते हैं, जिसमें अध्यात्म भी हो, जिसमें जो है हमारी जो विज्ञान है वो भी हो और चीज़ें प्रैक्टिकल रूप में भी हो, तो स्थिति बहुत अच्छी स्थिति में आ सकती है, चीज़ें बहुत सुंदर स्थिति में आ सकती हैं, सुधर सकती हैं और तमाम चीज़ें जो मनुष्य जीवन के लिए चाहिए ही चाहिए वो चीज़ें व्यक्ति को प्राप्त हो जाती हैं, चाहे वो कितनी भी कठिन हो, लेकिन कहीं ना कहीं कुदरत की अगर हम बात करें तो कुदरती चीज़ें व्यक्ति को प्राप्त हो जाती हैं। सबसे पहले हमारी नज़र हथेली में पड़ रही है। आप देखेंगे एक रेखा स्पष्ट रूप से निकल करके और इस तरह से यहाँ पे दिखाई दे रही है और जो आपका राहु का क्षेत्र है उसमें एक बहुत बड़ा क्रॉस बनता हुआ दिख रहा है। यहाँ पे राहु की स्थिति जबरदस्त है। अब राहु के साथ साथ इसका प्रभाव पड़ रहा है आपके जो अंगूठा है उसके नीचे का ये भाग, हमारी हथेली में बैठने वाले ये द्वितीय आचार्य हैं, ये शुक्राचार्य जी हैं। यहाँ पे देखेंगे इसमें बहुत सारा जालनुमा बन रहा है। अगर हम ध्यान से देखते हैं पूरी तरह से इसका कलर भी कहीं ना कहीं जो है फेट होता हुआ दिखाई दे रहा है और प्रथम आचार्य से बहुत ज़्यादा ये पुष्ट हैं। जब ये प्रथम आचार्य से बहुत ज़्यादा पुष्ट होते हैं तो नेगेटिव प्रभाव देते हैं। साथ में राहु का प्रभाव अगर पड़ रहा हो तो गलत दृष्टि पड़ती है राहु की, तो चीज़ें बिखर जाती हैं। अब यहाँ पे देखेंगे जो मस्तिष्क रेखा जिसको टच कर रही है, ये वाली मस्तिष्क रेखा, वो यहाँ पे चंद्रमा को टच कर रही है, जो मन का कारक है, जल तत्व का मालिक है, हमारे जीवन को सत्तर परसेंट बदलने की क्षमता रखता है। सत्तर परसेंट हमारे जीवन पे जिसका अधिकार है। ये यहाँ पे खराब है चंद्रमा, और मन इसी से मिल रहा है, जो माइंड रेखा है इसी से यहाँ पे टच हो रही है। अब यहाँ पे देखिएगा, राहु एक रहस्यमय ग्रह है, ठीक है ना। जहां भी बैठता है ज्यादातर गलत फल देता है, बहुत ज्यादा प्रभाव देता है जीवन में। शुक्र भगवान शंकर के शिष्य हैं और सुख के कारक हैं। चाहे आपका परिवार हो, चाहे आपका दाम्पत्य जीवन हो, चाहे आपकी जो है पैसा हो, चाहे आपका लग्जरी जीवन हो। चंद्रमा भगवान शंकर के गण हैं, जो शिव हैं उनके गण हैं ये। तो कहीं ना कहीं शिव का जो है प्रभाव यहाँ पे दिखाई दे रहा है, लेकिन नेगेटिव है। अब सबसे पहले क्या-क्या प्रभाव पड़ रहा है, किस प्रकार से ग्रहण योग है, ठीक है ना। एक बात का ध्यान रखिए, जब राहु की स्थिति हो, शुक्र बहुत ज्यादा फूल जाए, नेगेटिव प्रभाव देना बैठ जाए, चंद्रमा नेगेटिव प्रभाव देने बैठ जाए, सूर्य मदद न कर रहा हो, तो जीवन में बड़ा संभल के चलेगा। जैसी हथेली में ये स्थितियां आनी बैठ जाए तो अपना रूटीन सबसे पहले बदलने की कोशिश करिएगा। और कहीं ना कहीं आपके द्वारा क्या कर्म किए जा रहे हैं, किस प्रकार से कर्म किए जा रहे हैं, थोड़ा सचेत रहिएगा, उस पर विचार करना शुरू कर लीजिएगा, ठीक है ना। तो चीज़ें बिगड़ने से पहले ही अच्छी स्थिति में आनी शुरू हो जाएगी और जीवन में जो कुप्रभाव पड़ना है उससे आप बच जाएंगे। यहाँ पे देखिएगा, राहु क्रॉस कर रहा है, यहाँ पे राहु के क्षेत्र में बहुत बड़ा क्रॉस है। जब राहु के क्षेत्र में बड़ा क्रॉस होता है तो राहु हमेशा नेगेटिव होता है ऐसे में। और जब राहु नेगेटिव होता है तो आप जान रहे हैं ये जीवन की लकीर को काट रहा है। और जब ये जीवन की लकीर को काटता है और किसी ग्रह में नहीं पहुंचता है तो क्या करता है ये, निश्चित रूप से जीवन में सबसे पहले मुश्किल ये होती है कि जीवन में कदम कदम पर मुश्किलें आती हैं।
किसको लेके आते हैं? ये करियर और धन की रेखा को काट रहा है। तो पैसे रुपए को लेके, रोजगार को लेके, आजीविका को लेके हर जगह व्यक्ति को उतार चढ़ाव झेलना पड़ता है। ठीक, अगर पैसे रुपए को लेके, रोजगार को लेके, आजीविका को लेके अगर उतार चढ़ाव नहीं है तो रहस्यमयी चीजें पैदा होंगी। कहीं ना कहीं जो है ये या तो गुप्त रोग देगा, गोपनीय बीमारी जिसे कहते हैं, और व्यक्ति उसी बीमारी में जो है पार लग जाएगा, समझ में नहीं आएगा बीमारी कहाँ से आई है, क्या इसका इलाज है, किस प्रकार से जो है इसको ठीक किया जाना चाहिए, ये नहीं समझ में आता। दूसरी बात, अगर धन हानि नहीं देता है ये और कदम कदम पर मुश्किलों का सामना नहीं करवाता है तो क्या करता है ये? कोर्ट कचहरी का मामला बनाता है, या आप किसी विवाद में फंस जाते हैं, कहीं ना कहीं आपको किसी न किसी प्रकार का जो है शत्रु भय, चाहे अपने परिवार का कोई शत्रु पैदा हो जाए, कुटुंब का शत्रु पैदा हो जाए, या कहीं ना कहीं क्योंकि शुक्र खराब है तो परिवार का ज़्यादा या कुटुंब का ज़्यादा जो है शत्रु भय रहता है, ठीक है ना, या वाद विवाद में व्यक्ति पचड़े में फंस जाता है। चौथा है इसका कि ये बहुत बड़ी धन हानि कराता है, ठीक है ना। सपोज आपने जो है राहु की दशा आ रही है या कोई व्यापार आपने शुरू कर लिया, ठीक है ना, व्यापार तो आपने शुरू कर दिया, दो चार महीने वो ठीक भी चला गया, बीच में आपकी मति ऐसे भ्रम हो जाएगी, आप उसको पार्टनरशिप में ले आएँगे या कुछ ऐसा करेंगे जिसके कारण उसमें बहुत बड़ी धन हानि होगी, साथ में आप पचड़े में फंस जाएँगे। या आप कोई भूमि खरीद रहे हैं, ऐसी स्थिति में ध्यान रखना इस चीज़ का, और कहीं ना कहीं आप ठगे जाएँगे। आपके नाम भूमि हो गई, सब कुछ हो गया, पैसे निकाल लिए, लेकिन क्या है कि बाद में कुछ ऐसे घटित होगी कि न तो वो भूमि रहेगी न यह पैसा रहेगा, और कहीं ना कहीं व्यक्ति क्या करेगा, सब कुछ लगा के तो चीजें करता है व्यक्ति। कैसी स्थिति होगी वो आप खुद जान सकते हैं। राहु की दशा में विशेष देखिएगा, जो आप काम कर रहे हैं वो वास्तव में ठीक कर रहे हैं, यूँ क्योंकि ये मति को भ्रमित करता है, ठीक है ना। ये कहीं ना कहीं व्यक्ति को ऐसा रिस्क ले लेता है व्यक्ति जिसके बारे में ने व्यक्ति ने कभी सोचा भी नहीं होगा, और चीज़ें बहुत ज़्यादा बिखर जाती हैं, खराब हो जाती हैं। लेकिन क्या है, राहु को हम शांत कर सकते हैं, ठीक है ना। राहु और केतु एक ही जो राक्षस ग्रह था उसके दो भाग हैं। राहु क्या है? सर है, सोचने का बहुत ज्यादा काम कर सकता है। केतु क्या है? धड़ है, उसका मुख नहीं है, उसकी आंखें नहीं है, तो वो कहीं ना कहीं अलग फल देता है। यहाँ पे राहु की दशा है और बहुत ज्यादा जबरदस्त फल दे रहा है, ग्रहण योग बना रहा है, ठीक है ना। अब ये मस्तिष्क की लकीर को काट रहा है, ठीक है ना, तो तनाव की स्थिति ये पैदा करता है, ठीक है ना। कहीं ना कहीं जो है तनाव की स्थिति पैदा करता है, परेशान करता रहता दिन रात कुछ ना कुछ व्यक्ति जो। अब यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे ये इस तरह से घूम के निकल रहा है चंद्रमा पे, चंद्रमा खराब है और यहाँ पे बृहस्पति भी जो है साधारण भाव में आ गए हैं। तो ऐसी स्थिति में जब चंद्रमा खराब हो, मस्तिष्क रेखा यहाँ पे आ रही हो, राहु का प्रभाव पड़ रहा हो, तो क्या होता है, व्यक्ति का मन हमेशा गड़बड़ रहता है, मानसिक परेशानी से ऐसा व्यक्ति ग्रसित रहता है। कई बार चीजों को सोच के, क्योंकि उसको जो है परिस्थिति ऐसी लाती है कि कोई बातचीत करने के लिए भी ज़्यादा नहीं रहता है, तो व्यक्ति सोचता बहुत ज़्यादा है, तो ऐसी सोच में वो बहुत ज़्यादा भावुक हो जाता है। कई बार बात बात पे आंख से आंसू निकल जाते हैं या व्यक्ति इमोशनली बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। ये यहाँ पे कर रहा है कहीं ना कहीं, चाहे आप मानो ना मानो, चंद्रमा कमजोर है, मस्तिष्क रेखा उस पे जा रही है, तो चिंतातुर स्वभाव है। ऐसे ऐसे ख्याल ये पैदा करता है जिसके बारे में आप कभी सोच भी नहीं सकते। अनहोनी संबंधी चीजें, व्यक्ति को एकदम कॉन्फिडेंस हो जाता है कि कोई ना कोई बड़ी अनहोनी हो गई है, जबकि हुई नहीं रहती है, चीजें छुपी रहती हैं, ठीक है ना। अच्छी चीजें छुपा लेता है ये, लेकिन अनहोनी की आशंका को ये बहुत ज्यादा बढ़ा लेता है, ठीक है ना। और इससे क्या है, मन खराब रहता है, मन अच्छा नहीं रहता है, मन व्याकुल हो जाता है, मन भटक जाता है, और ये सपने भी कहीं ना कहीं उसी प्रकार की दिलाता है, ठीक है ना। और दूसरी बात है, ऐसी स्थिति में व्यक्ति को अपने डाइजेस्टिव सिस्टम का ध्यान रखना चाहिए, अपने पेट का ध्यान रखना चाहिए। तीसरी बात है, अगर चंद्रमा इस प्रकार से हो तो कहीं ना कहीं जो है नींद आने में भी दिक्कतों का सामना व्यक्ति को करना पड़ता है, और ये चीज यहाँ पे कहीं ना कहीं दिखाई दे रही है। अब चलते हैं तीसरी पॉइंट पे जो नेगेटिव प्रभाव दे रहा है और इसका जो उपाय है वैज्ञानिक तरीके से किस प्रकार से करना है, प्राकृतिक तरीके से किस प्रकार से करना है, मैं आपको दूंगा। निश्चित ही आपको जो है एक अच्छा मार्ग मिलेगा, कहीं ना कहीं जो है आपकी जीवन में भी सुख कदम रखेगा।
ठीक है ना। अब यहाँ पे देखिएगा, अंगूठे के नीचे का जो ये भाग है, मैंने पहले भी बताया, ये शुक्र का क्षेत्र है। कला के लिए, सौंदर्य के लिए, सुंदरता के लिए और एक सुखद जीवन जीने के लिए इसका हथेली में बैलेंस होना बहुत जरूरी है। अब यहाँ पे देखिएगा, आपकी हथेली में ये बैलेंस अवस्था में नहीं है। सबसे पहले देखेंगे तो इसमें बहुत सारी रेखाओं का जाल धीरे धीरे बन रहा है और इसमें हल्का कालापन भी आ रहा है। इसे अच्छा नहीं माना जाता है। जब भी शुक्र के पर्वत पे, जो सुख का कारक है, इस पे इस प्रकार से एक दूसरे को काटती हुई रेखाओं का जाल बनता शुरू हो जाए तो ये हमेशा मानसिक परेशानियों को दिखाता है। व्यक्ति को ऐसे में मानसिक परेशानियों का सामना करना पड़ता है। ऐसे में व्यक्ति का जो जीवन है हमेशा संकटों और कठिनाइयों के बीच गुजरता है। दूसरी बात है, अत्यंत मेहनत के बाद भी कहीं ना कहीं चीजों में अभाव रहता है, अभाव में जीता है। और इस प्रकार से हो तो जीवन में सुख पाना बहुत कठिन हो जाता है। जब ये बहुत ज्यादा फूल जाता है ना, तो जीवन में सुख पाना कठिन हो जाता है। और कहीं ना कहीं कुछ ऐसी चीजें हैं शुक्र के बारे में, इसके फूलने के बारे में, इस चीजें के बारे में पब्लिकली हम बोल नहीं सकते हैं, ठीक है ना। ये परिवार का जो सुख है, उस सुख से व्यक्ति को कोसों दूर करवा लेता है। जो जीवन की वास्तविक खुशियां हैं वो खुशियां नदारद हो जाती हैं। व्यक्ति को अपने परिवार का, अपने कुटुंब का, परिवार अलग होता है, कुटुंब अलग होता है, अपने परिवार का, अपने कुटुंब का और अपने दाम्पत्य जीवन का सुख प्राप्त नहीं होता है। लाख कोशिश करें आप, सारे साधन होने के बावजूद भी सुख नहीं मिल पाता है ऐसे लोगों को, ठीक है ना। सुख प्राप्त नहीं हो पाता है और कहीं ना कहीं व्यक्ति का जो प्रेजेंटेशन है वो भी अच्छा नहीं रहता है। कुल मिलाकर अगर हम बात करें तो ऐसी स्थिति में जो अपीयरेंस वाला पार्ट है, जो आकर्षण वाला पार्ट है, वो वीक होने बैठ जाता है और उसकी वीक होने की वजह से कहीं ना कहीं जो सुख चाहिए उस सुख को व्यक्ति अट्रैक्ट नहीं कर पाता है, आकर्षित नहीं कर पाता है, ठीक है ना। तो क्या करना चाहिए? सबसे पहले राहु का उपाय करना चाहिए। और उसके बाद अगर आपको सुख चाहिए, चाहे दाम्पत्य जीवन का सुख चाहिए, चाहे आपको परिवार का सुख चाहिए, चाहे आपको कुटुंब का सुख चाहिए, चाहे आपको जो है कहीं ना कहीं जो है जो वास्तविक सुख है, खुशियाँ हैं, उनका सुख चाहिए, तो क्या करना है, शुक्र को बैलेंस अवस्था में लाना है। तो आपका शुक्र यहाँ पे बैलेंस नहीं है, चंद्रमा नहीं है और राहु का प्रभाव दिखाई दे रहा है। अब चलते हैं अन्य विश्लेषण पे, क्या क्या है क्या नहीं है, क्या करना चाहिए, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखिएगा कि ये उंगली पूरी तरह से झुकती हुई दिखाई दे रही है और मिडिल फिंगर की तरफ। एक बात तो बहुत अच्छी है और जीवन भर रहेगी, जो धार्मिक भावनाएँ हैं वो आपके अंदर बड़ी मात्रा में है। जो ईश्वर में अपने आराध्य जिसको आपने माना हुआ है, उस आराध्य के प्रति पूरा समर्पण आपका है और वो समर्पण मन, तन और धन सबसे है। और कहीं ना कहीं उस समर्पण की वजह से कुछ चीजें ऐसी हैं जो आपके पक्ष में हैं। कहीं ना कहीं ईश्वर ऐसी मदद जरूर कर रहा है कि सब कुछ छीनने के बाद भी कुछ चीजें जो है संतोषपूर्वक दे रखी हैं। किसके कारण? आपकी धार्मिक भावनाओं के कारण, आपके अध्यात्म के कारण। अध्यात्म की जो शक्ति है, आ, अभी भी ये अध्यात्म की शक्ति कह रही है कि आप इस शक्ति के कारण पुनः जीवन का जो बुढ़ापा काल है उसमें सब कुछ प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन बहुत बड़ा निर्णय, चाहे वो व्यापार खोलने का हो, चाहे भूमि इत्यादि खरीदने का हो, अभी कुछ समय तक अगर टाल सके और उसमें भी 18 महीने तक अगर इस चीज़ को आप टाल सकें, बहुत बड़ा निर्णय न ले, तो कहीं ना कहीं गलत चीज़ों से आप बच सकते हैं, धोखे से बच सकते हैं, आप जो है चीज़ों को बर्बाद होने से बच सकते हैं। तो ये जरूर करिएगा। दूसरी बात देखेंगे, ये मिडिल फिंगर आपकी एक सामान्य लंबाई लिए हुए है और अच्छी स्थिति में है। निश्चित तौर पे अगर देखा जाए तो राहु का प्रभाव अगर खत्म होता है तो जो आपकी मानसिक क्षमता है वो बहुत अच्छी है। आप अच्छे निर्णय भी ले सकते हैं, अच्छे राह पे भी चल सकते हैं और अपने जीवन को पुनः बदलने की क्षमता भी रख सकते हैं। आपकी आध्यात्मिक क्षमता भी बेहद सुंदर है, ये यहाँ पे स्पष्ट तरीके से बता रही है। और कहीं ना कहीं स्वाभिमानी व्यक्ति हैं, विवेकी व्यक्ति हैं और दूसरों की मदद करने वाले में सबसे ऊपर रहने वाले व्यक्ति हैं। बुद्धिमानी भी हैं, लेकिन निर्मल हृदय का व्यक्तित्व है आपका। छल कपट की चीजें जान नहीं पाते हैं, तो थोड़ा सा सजग रहने की जरूरत यहाँ पे दिखाई दे रही है।
सूर्य की उंगली अगर देखा जाए तो पूरी तरह से मिडिल फिंगर की तरफ है। यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा और इन परिस्थितियों से ऊपर उठने की इच्छा कहीं ना कहीं आपके अंदर दिखाई दे रही है। यहाँ पे देखें तो दोनों हथेलियों का बराबर है, कहीं ना कहीं धन और यश की भूख भी है। वर्तमान समय में पैसा और सम्मान बहुत जरूरी दिखाई दे रहा है और लक्ष्य भी इसी ओर किए हुए है। आप जानते हैं कि जीवन में केवल धन आएगा और सम्मान नहीं आएगा तो उस धन का कोई मतलब नहीं है, और अगर केवल सम्मान आएगा धन नहीं आएगा तो वो सम्मान ज़्यादा दिन तक टिकने वाला नहीं है। तो आपका जो लक्ष्य है, जहां धन कमाने की ओर है वहीं सम्मान कमाने की ओर ज़्यादा दिखाई दे रहा है। सबसे छोटी उंगली अगर हम देखें, ये उंगली पूरी तरह से जो है इस प्रकार से मुड़ी हुई है और इस तरफ धन कमाने की ललक भी निरंतर बनी रहेगी, लेकिन ये इसके पहले पौर्व तक नहीं पहुंच पा रही है। हल्का नाखून बढ़ाएंगे तो फायदा ज़्यादा मिलेगा, ठीक है ना। तो धन के प्रबंधन में कहीं ना कहीं कमी रह सकती है। कागजों के रख रखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग में थोड़ा सा कमी रह सकती है, तो इस और थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत होगी। वर्तमान में एक चीज़ देखिएगा, यहाँ पे सभी उंगलियों का जो झुकाव है कहीं ना कहीं मिडिल फिंगर की तरफ ज़्यादा दिखाई दे रहा है। जब सभी उंगलियों का झुकाव शनि की उंगली की तरफ हो, बीच की उंगली की तरफ हो, तो शनि के जो नेगेटिव नैसर्गिक गुण है वो व्यक्ति को थोड़ा परेशान करते हैं जीवन में। ऐसे में व्यक्ति कई बार दुखी सा हो जाता है और कई बार सब कुछ होते हुए भी खुशियों में कमी रहती है। ये व्यक्ति के जीवन में रहता ही रहता है। अब कितना रहेगा ये कर्मों के ऊपर डिपेंड करता है। अंगूठा अगर देखें इस प्रकार से है, इस प्रकार का अंगूठा थोड़ा जीवन काल में संघर्ष को दिखाता है और व्यक्ति भावनाओं में आके या जल्दबाजी में फैसला लेता है तो थोड़ा उसका खामियाजा भी भुगतना पड़ता है। अब चलते हैं आपकी लकीरों पे। वर्तमान समय में देखें तो आपकी जो है लकीर इस प्रकार से जाती हुई दिखाई दे रही है और आपकी कहीं ना कहीं इन दोनों उंगलियों के बीच में जा रही है और इसमें देवगुरु बृहस्पति का और शनि का जबरदस्त प्रभाव पड़ रहा है। निश्चित तौर पे आप अपने जीवन काल में बहुत बड़े महत्वाकांक्षी व्यक्ति हैं। आपकी सोच कहीं ना कहीं बहुत आगे बढ़ने की है और अभी भी यहाँ पे कहीं ना कहीं दिखाई दे रही है।
गुरु का बल आ रहा है, जिसके कारण कहीं ना कहीं एक अच्छे स्तर तक पहुँचने की आपकी इच्छा हो रही है। शनि का प्रभाव पड़ रहा है। अब आपको लगने बैठ गया है कि मुझे कोई ऐसा सॉल्यूशन मिले, ऐसा मार्ग मिले कि इन चीज़ों से उभर कर कहीं ना कहीं मैं उस स्तर पे पहुंचूं, चाहे पहला ही पायदान पार करो लेकिन परो। अब इसके लिए एन के न प्रकार जो भी आपसे हो जाए आप करेंगे। ये यहाँ पे दिखाई दे रहा है। एक चीज का ध्यान रखें, जब हृदय रेखा इस प्रकार से जो है कालापन और बहुत जबरदस्त डबल त्रिपल में आने बैठ जाए और इसमें अनेक प्रकार की इस प्रकार की रेखाएँ हो, कालापन हो, मोटी दिखाई दे, तो ऐसे व्यक्ति रिश्तों के मामले में सजग रहना चाहिए। या तो रिश्ते बन नहीं पाते हैं या तो व्यक्ति रिश्तों का फायदा नहीं उठा पाता है। माने कहीं ना कहीं रिश्ते जो निभाने वाला है, अगर आप कितना भी निभाओ, लेकिन दूसरी तरफ से कहीं ना कहीं परिस्थितियाँ ऐसी आती हैं कि व्यक्ति रिश्ते नहीं निभा पाता है या रिश्तों के मामले में कहीं ना कहीं चीज़ें बिगड़ जाती हैं और उसके कारण व्यक्ति को परेशानियों का सामना करना पड़ता है। ये जरूर है। मस्तिष्क रेखा देखें बहुत सुंदर है, एक क्रिएटिव माइंड वाले व्यक्ति हैं और ऐसे लोगों को छोटी मोटी या बड़ी यात्राओं का अपने जीवन काल में मौके मिलते हैं। लेकिन जब भी बृहस्पति साधारण हो और चंद्रमा खराब हो तो चिंतातुर स्वभाव को भी ये जन्म देता है। वैसे कहीं ना कहीं जो है बौद्धिक स्तर बहुत अच्छा रहने वाला है। यहाँ से देखें तो जीवन रेखा इस प्रकार से जाती हुई दिखाई दे रही है और यहाँ पे इस प्रकार से मिल रही है, ठीक। और एक रेखा इस प्रकार से आती हुई चंद्रमा पे जा रही है। देखिएगा जब भी यहाँ पे ये इस प्रकार से मिलती है, एक रेखा केतु पे जाती है। कर्म के माध्यम से देखें तो व्यक्ति कहीं ना कहीं कर्म अच्छा करता है, मोक्ष की तरफ जाने की सोचता है। लेकिन ऐसा व्यक्ति चाह कर भी, बहुत ज़्यादा प्रयत्न करने पर भी अपने जन्म स्थान में अस्थायी निवास नहीं कर पाता है। अपने जन्म स्थान से दूर ऐसे लोग रहते हैं, वहीं अपना घर बार वगैरह जिस भी प्रकार से वो चीज़ों को करते हैं। और जब ये चंद्रमा पे आता है और चंद्रमा खराब हो तो कहीं ना कहीं जो है अस्थिरता देता है।
चिंता वाला स्वभाव देता है। इस प्रकार की चीजों को ये बता रहा। और ऐसा कोई लकीर हो तो ये धन हानि की संभावना बहुत ज़्यादा दिखाता है। ऐसे लोगों के पास पैसा टिकना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, इस चीज़ का ध्यान रखना है। करियर और धन की रेखा देखें तो कहीं ना कहीं इस प्रकार से आती हुई दिखाई दे रही है। थोड़ा सा आपको दिव्य योग ध्यान क्रिया दूंगा मैं, इन सब के लिए एक दिव्य सूर्य क्रिया दूंगा। ये दोनों चीज़ें तो करनी ही करनी है, साथ में शुक्र का, चंद्रमा का और सबसे बड़ा राहु का उपाय आपने करना है, तो चीज़ें कहीं ना कहीं आपके अंडर में आएंगी। यहाँ पे देखेंगे मणिबंध में, यहाँ पे यव का आकार है प्रथम रेखा पे। अब ये इस प्रकार से यव का आकार अच्छा नहीं माना जाता है, चाहे स्वास्थ्य का हिसाब से ले ले या तो मानसिक स्वास्थ्य या शारीरिक स्वास्थ्य, कहीं ना कहीं जो है प्रभाव बहुत ज़्यादा पड़ता है। या मानसिक रूप से आपको बहुत ज़्यादा पीड़ा हो रही होती है, या शारीरिक रूप से किसी न किसी कष्ट को ऐसे लोग अपने जीवन में झेलते हैं। हाँ, सेकंड रेखा बहुत अच्छी है। जो भी आप अपने जीवन काल में पाएंगे केवल और केवल अपनी मेहनत और अपने परिश्रम के बल पे प्राप्त करेंगे। हो सकता है अगर आपकी जो है दृष्टिकोण सही रहे, ग्रह नक्षत्र ठीक रहे, तो श्रेष्ठ सफलता को भी निश्चित रूप से आप हासिल करेंगे। यहाँ पे निम्न मंगल देखें और उच्च मंगल देखें, कुछ भी कहें पराक्रम बहुत अच्छा है, एक एनर्जेटिक स्वभाव है और कैसी भी परिस्थिति आ जाए उस परिस्थिति को डटकर मुकाबला करने की ताकत यहाँ पे कौन दे रहे हैं? हनुमान जी देते हुए दिखाई दे रहे हैं। मंगल ग्रह आपका बहुत अच्छा है। चंद्रमा की, सॉरी, बृहस्पति की स्थिति देखें तो कहीं ना कहीं शनि की तरफ भागते हुए दिखाई दे रहे हैं। परिवार को लेके चिंताएं ऐसे लोगों की जीवन में रहते हैं और ये साधारण भाव में आ गए हैं, तो कहीं ना कहीं आपके अंदर भी ये थोड़ी सी साधारणता देते हुए दिख रहे हैं, सामान्य सा व्यक्तित्व देते हुए दिखाई पड़ रहे हैं, लेकिन इनके नैसर्गिक गुणों के कारण कहीं ना कहीं हंसमुख स्वभाव भी रहेगा, दयालुता रहेगी, परोपकार की भावना रहेगी, मानी दूसरों की मदद करने वाली भावना, दूसरों के ऊपर उपकार करने वाली भावना। आर्थिक पक्ष ठीक ठाक रहता है और रहेगा, लेकिन यश की प्राप्ति के लिए मन में बहुत ज़्यादा झुकाव बना रहेगा। एक स्वतंत्रता और लीडरशिप की चाह रखने वाला व्यक्तित्व भी आपका बना रहेगा।
शनि की स्थिति देखें तो शनि की स्थिति लगभग सेम है, ये गलत फायदा बड़े तीव्र रूप में नहीं दे रहा हो। लेकिन सूर्य, अब सूर्य में देखें यहाँ पे इस प्रकार से जो है कहीं ना कहीं ये एक चतुष्कोण बना रहा है, ये बहुत अच्छा है। कहीं ना कहीं ऐसा व्यक्ति या तो व्यापारिक प्रतिष्ठानों में बहुत बड़ा काम करता है या तो खुद का व्यापार करता है। लेकिन यहाँ पे सूर्य अगर ध्यान से देखें कालापन लिए है, बहुत सारी रेखाएं यहाँ पे दौड़ रही हैं। अब इसमें चाहे मछली का चिन्ह बने चाहे चतुष चतुष्कोण का चिन्ह बने, कोई मायना नहीं रखता है, क्योंकि ये यहाँ पे विपरीत प्रभाव दे रहा है, ठीक है ना। तो इसके लिए मैं दिव्य सूर्य क्रिया आपको दूंगा। अब इसमें मैं ये नहीं बताऊंगी क्या प्रभाव दे रहा है, क्योंकि इतना बताने बैठ गए वीडियो बहुत लंबी चली जाएगी, ठीक है ना। हाँ, आपका बुध बहुत अच्छा है, अपने को व्यक्त करने की ताकत आपके अंदर है, अपने को समाज में जाहिर करने की ताकत आपके अंदर है। वाणी की शक्ति प्रभावशाली रहेगी, व्यक्तित्व भी कहीं ना कहीं जो है ठीक ठाक रहेगा, दूसरे को आकर्षित करने वाला रहेगा। बाकी देखा जाए तो मैंने आपकी पूरी हथेली का विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से आपको भेज रहा हूँ, करने की कोशिश करें और नियमित रूप से श्रद्धापूर्वक कर लिया तो ज़बरदस्त फायदा आपको होगा। निश्चित ही जीवन में सफलता मिलेगी, खुशहाली मिलेगी और जीवन पुनः आपका जो है सामान्य हो जाएगा, बहुत खुशहाली पूर्वक हो जाएगा, ये निश्चित है। लेकिन आप किस प्रकार से करते हैं, कितनी श्रद्धा से करते हैं, कितनी तत्परता से करते हैं, निश्चित ही इसके ऊपर ये चीज़ डिपेंड करेगी। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।